आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही झटपट बनने वाली मिठाई की रेसिपी शेयर करूंगी और इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता, मात्र दस मिनट में इस मिठाई को बना के तैयार कीजिएगा। बिल्कुल मार्केट की तरह ही बर्फ़ी बन के तैयार होती है, इसका स्वाद बहुत ही लाजवाब होता है। और इस मिठाई की खास बात यह है कि आप दस दिन तक इसे स्टोर करके रखिए, फ्रिज में रखिए या फ्रिज से बाहर, ये ख़राब नहीं होते हैं। और बड़े हो बच्चे सभी के लिए बहुत ही आसान हो जाता है इसे बनाना। तो जब भी दिल करे मिठाई बनाने का, कुछ मीठा खाने का, तब इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा। बहुत ही आसान सी रेसिपी है और झटपट बन भी जाते हैं और इसके पीसेस भी बहुत अच्छे से निकल जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड, आपका बिल्कुल कीमती समय बर्बाद नहीं करूँगी, झटपट से रेसिपी को शुरू करूँगी। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें मात्र तीन इंग्रेडिएंट्स चाहिए। पहला हमने घी लिया है, दूसरा बेसन और तीसरा हमें चीनी चाहिए। इन्हीं तीनों चीज़ों से हम इसे बना के तैयार करेंगे। तो चलते हैं गैस के पास। तो गैस के पास जाने से पहले हम बर्फ़ी को जमाने के लिए एक इस तरह का ट्रे को तैयार कर लेते हैं। तो इसमें हमने डाल दिया है बटर पेपर और उसे घी से ग्रीस कर दिया है। और देखिए हमने कढ़ाई में डाल दिया है दो चम्मच के करीब घी है। घी थोड़ा सा जमा हुआ क्योंकि हमारी तरफ बारिश हो रही है तो घी जम गया है, तो इसे हमें मेल्ट कर लेना है। और बड़े चम्मच से हमने डाला है एक चम्मच, यानी दो चम्मच घी है, इससे ज़्यादा घी की ज़रूरत आपको पड़ेगी नहीं। तो देखिए घी में कुछ काला सा पड़ गया था, उसे हमने निकाल दिया है। घी हमारा मेल्ट हो गया। गैस का फ्लेम बिल्कुल हमने धीमा रखा है और हमने भी डाल दिया एक कटोरी बेसन। और बेसन को कंटिन्यू चलाते हुए हम इसे भून लेंगे। जैसे कि हमने घी डाला है तो घी की गुलठियाँ थोड़ी सी हो गई है, तो उसे हम इस तरह से स्पैचुला से दबाते हुए फोड़ देंगे और इसे हमें कंटिन्यू चलाते ही रहना है, तल्ले में नहीं तो जल जाएंगे अगर आप छोड़ देंगे तो। और बिल्कुल मध्य आंच पे इन्हें हमें भूनते रहना है। तो पाँच सात मिनट भूनेंगे तो इसका कलर कुछ इस तरह से हो जाएगा। और देखिए हमने पाँच मिनट भुना तो कलर इसका थोड़ा सा इस तरह से हो गया है। तो थोड़ा कुछ देर और एक से दो मिनट भून लेंगे ताकि बिल्कुल अच्छे से ये भून जाए, इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। और देखिए आपने भून लिया है, एक देखिए कलर कैसा इसका दिख रहा है और बिल्कुल ये क्रमल जैसा हो गया, जिस तरह से ब्रेड के क्रम बनाते उस तरह से ही हो गए हैं। अब इन्हें हम साइड में रखते हैं और इनके लिए हम चाशनी बना लेंगे। और बेसन को हम चलाते भी रहेंगे ताकि कढ़ाई गर्म है तो इसका कलर डाउन ज़्यादा ना हो जाए। चाशनी बनाने के लिए हमने वन थर्ड कप चीनी लिया था, उसे पैन में डाल देते हैं और उतना ही हम पानी लेंगे और डाल देते हैं चीनी में। और गैस का फ्लेम अभी हाई रखेंगे और मेल्ट कर लेंगे चीनी को। फ्लेवर के लिए इसमें हम इलायची पाउडर डालेंगे। चीनी जैसे मेल्ट हो जाएगी उसके बाद आप फ्लेम को थोड़ा तेज़ कर देंगे और पाँच मिनट इसे पकाएंगे। पाँच मिनट पकने के बाद हम चाशनी को चेक कर लेंगे। तो चाशनी हमें एक से दो तार वाली बनानी है।
तो ध्यान देना है हमें चाशनी को ही, नहीं तो मिठाई हमारी जो है थोड़ी सी ख़राब हो जाएगी। तो मैं आपको दिखा रही हूँ कि देखिए बिल्कुल अच्छे से इसके तार उठ रहे हैं। और गैस का फ्लेम मैंने बिल्कुल स्लो कर दिया है और जैसे चाशनी की एक तार उठ रहे हैं, लंबी सी तार उठ रही है, तो चाशनी हमारी बिल्कुल बनके परफेक्ट तैयार है। अभी इस वक्त हम गैस को बंद कर देंगे, नहीं तो चाशनी और गाढ़ी हो जाएगी। दोबारा से मैं आपको चेक करा देती हूँ कि बिल्कुल अच्छे से इनके तार उठ रहे हैं। ये देखिए, बेसन को डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस को हमने बंद कर दिया है, तो पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर गैस ऑन रहेगा तो चाशनी हमारी और गाढ़ी हो जाएगी, तो इसे सेट करना में थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर डाल देते हैं, इससे कलर बहुत अच्छा से आ जाएगा। तो अब मैं गैस को ऑन कर देती हूँ और एक से दो ही सेकंड हमें इसे गैस पे थोड़ा सा इन्हें उलट पुलट के पकाना है, तो ज़्यादा नहीं, बस एक दो सेकंड के लिए। एक चम्मच घी डाल देते हैं और उसे भी मिला लेते हैं। तो टोटल हमने तीन चम्मच इस बेसन की बर्फ़ी में घी का यूज़ किया है और बर्फ़ी बहुत अच्छे से बन गई है। अभी गैस को हम बंद कर देते हैं और देखिए ये जो जैसे जैसे ठंडा होते जाएँगे बेसन वैसे वैसे ही सेट होने लगेगा। तो देखिए कुछ इस तरह से ही होने लगा है। तो चलिए अब इन्हें हम जमाने के लिए रख देते हैं, नहीं तो ये बिल्कुल सेट हो जाएँगे, क्योंकि अभी पंखा चल रहा है तो ये सेट हो जाएँगे, जल्दी ठंडी हो जाएगी। तो इसे हमें जमने के लिए जल्दी से रखना है, नहीं तो ये सेट हो जाएँगे। अपने जिस शेप में रखिएगा उसी शेप में सेट हो जाएँगे। तो उसे हम ट्रे में डाल देते हैं और इसे अच्छे से फैला लेंगे। इक्वल हम बराबर करके इसे फैला लेते हैं स्पैचुले से। और धीरे धीरे देखिए ये सेट भी होने, जैसे जैसे ठंडी हो रही है थोड़ी सी हाइट हो मैं टाइट होते जा रही है। तो फटाफट से इसे हम फैला देते हैं और बिल्कुल अच्छे से हमने फैला दिया है। आप मनपसंद इस पर ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो मैंने इसे देखिए बिल्कुल अच्छे से पहले चिकना कर लेना है ऊपर में। तो पहले स्पैचुला से मैंने फैला दिया है। अब किसी भी चम्मच या कोई कटोरी जिसकी तला चिकना हो उसे आप इसे चिकना भी कर सकते हैं। तो मैं चम्मच से ही चिकना कर दे रही हूँ। ये देखिए अब जैसे कि जल्दी जल्दी ये ठंडा हो रहा है तो इसे पहले अच्छे से हमें सेट करना है, नहीं तो इसका शेप बिगड़ जाएगा। और इसके ऊपर थोड़ा सा हम पिस्ता लगा देंगे, तो यानी पिस्ता का कतरन हमें लगाना है इसके ऊपर। और देखिए जो है कि ये बिल्कुल अभी इनको जैसे हम थोड़ा पिस्ता लगा के स्पैचुले से इस तरह से दबा देंगे स्पून से, ताकि ये सेट हो जाएँगे। 5 मिनट के लिए छोड़ देते हैं और 5 मिनट बाद देखिए बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाते हैं ये। नहीं, 5 मिनट से कम ही टाइम लगता है इसको सेट होने में। तो चलिए अब इसे हम निकाल लेते हैं और इसको हम इस तरह से पलट देंगे तो इजली आराम से ये निकल जाते हैं, क्योंकि हमने इसमें बटर पेपर लगाया था। दो हिस्सों में हमने बटर पेपर लगाया था, तो एक तो उसी में चिपक के रह गया, दूसरा हम हाथों से निकाल देते हैं। और देखिए जब मैं इसे पलटी तो बिल्कुल ये टूटे नहीं है। अभी थोड़ी सी हल्की गर्म है तभी हम इसमें कट लगा देते हैं। कट आप अपने मनपसंद लगा सकते हैं, जैसा आप पसंद करते हैं। तो ये हमने बर्फ़ी को काट लिया है, देख सकते हैं। और एक एक बर्फ़ी बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुई है। देखिए इनका पीसेस भी देख सकते हैं।
और इन बर्फ़ी को हम इस तरह से प्लेट में सर्व कर दे रहे हैं। इस बर्फ़ी को बनाने में मात्र दस मिनट लगते हैं और बर्फ़ी हमारी बहुत ही अच्छी बन के तैयार होती है। और इसे हमने प्लेट में इस तरह से सजा दिया है। आप भी इसे बना सकते हैं और बच्चे भी इसे बना सकते हैं। जब भी मीठा खाने का मन हो तो आप घर पे इसे इजीली बना के तैयार कर सकते हैं। घर के सामानों से हम इसे बना के तैयार करेंगे, क्योंकि देखिए घर में अक्सर बेसन रहता है, चीनी रहता है, घी भी रहते हैं, तो हम बना के आराम से तैयार कर सकते हैं। और ये हमारी बहुत ही लाजवाब बेसन की बर्फ़ी बन के तैयार हो गई है। तो फ्रेंड, आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपको तोड़ के भी दिखा रही हूँ कि ये बर्फ़ी जो है बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुई है, खाते ही मुंह में घुल जाएगी, इतनी टेस्टी ये बर्फ़ी बनी है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।